पालक के नाम सुनते ही भाग जाने वाले बड़े हो या छोटे, मांग मांग कर खाएँगे। आज हम लेकर आए हैं पालक की ऐसी मज़ेदार रेसिपी जिसे खाकर आप बोलेंगे, वाओ, इतना हेल्दी और टेस्टी होता है कि इस तरीके से आप पालक बनाएँगे तो बच्चे भी मांग मांग कर खाएँगे। तो आज मैं शेयर कर रही हूँ आपके साथ बैगन और पालक की ऐसी रेसिपी। तो इसे आप ज़रूर दिल खोल कर शेयर कीजिएगा। और अभी तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा, ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलती रहे। तो चलिए इसे बनाना हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम पालक को अच्छी तरह से काट लेंगे और इसमें हम बैगन को भी काट लेंगे और दोनों को अच्छी तरह से साफ़ पानी से धो लेंगे। और इसमें हम खड़ा मसाला का यूज़ किए हैं। तो यहाँ पर है देखिए जीरा, मरीच, लहसुन और आदि और हरा मिर्चा। तो इसको हम पेस्ट बना लेंगे। और यहाँ पर देखिए कढ़ाई में हम सरसों तेल डाले हैं। आप जो तेल खाते हैं उस तेल का यूज़ कर लीजिएगा। हम तीन कोना वाला पालक का यूज़ किए हैं। आप चौड़ा वाला भी पालक ले सकते हैं, कोई भी पालक चलेगा, दोनों टेस्टी होता है। तो यहाँ पर हम इसमें डाल दिए हैं जीरा और जीरा के साथ साथ हम मेथी का फ़ोरन भी डाले हैं, जिसे टेस्टी लगता है। तो पालक की ऐसी रेसिपी आप भी बनाकर खाइए दोस्तों, पालक ऐसे भी बहुत हेल्दी होता है। तो इसमें हम फ़ोरन में डाल दिए हैं जीरा, तेजपत्ता, मेथी और इसमें हम प्याज का तड़का लगा लिए हैं। और बच्चा का खाना है ना तो उसमें हम थोड़ा सा आलू भी डाले हैं। तो आप भी आलू भी डाल सकते हैं, नहीं तो ऐसे भी बना सकते हैं। तो इसमें हम आलू के साथ साथ बैंगन भी डाल देंगे, जिसे कि अच्छी तरह से ये इसमें भुंजा जाए। तो यहाँ पर हम दोनों डालकर चलाएँगे और इसमें हम स्वाद अनुसार नमक डालते हैं, जिससे कि ये जल्दी अच्छी तरह से गल भी जाए और इसमें नमक अच्छी तरह से मिक्स हो जाए, जिससे कि अच्छा स्वाद आए। तो पहले नमक डालकर भूंजा जाता है तो ये बहुत अच्छी तरह से भुंजा भी जाता है और इसका टेस्ट भी अच्छा लगता है। तो यहाँ पर देखिए हम लहसुन जो आदि मिर्चाई का पेस्ट बनाए थे, वो हम डाल लिए हैं। आप लहसुन आदि का भी पेस्ट डालकर और सारा मसाला पाउडर भी डाल सकते हैं। तो हम ऐसे ही डालते हैं। मेरे पास पाउडर मसाला कम है, यानी हल्दी और सूखा मिर्चा और धनिया पाउडर है। तो इतना ही हम पाउडर मसाला डालते हैं, बाकी हम खड़ा मसाला को ही पीस कर डालते हैं, क्योंकि खड़ा मसाला मेरे को बहुत ही अच्छा स्वाद आता है। सोचते हैं कि लहसुन आदि पीस ही रहे हैं तो उसमें खड़ा मसाला भी पीस देंगे तो अच्छा स्वाद आता है। और इसमें देखिए मिर्च का और धनिया पाउडर। ये हम हल्दी और धनिया पाउडर और मिर्चाई का पाउडर ये सब हम डालकर इसको हम चला लेंगे। और चलाते समय हम दो तीन बार उलट पलट कर चलाएँगे और जब तो मसाला मेरा आधा से ज़्यादा भुंजा जाए, उसमें हम पालक को डाल देंगे और डालकर चला लेंगे। और इसको हमको भूनते हुए पकाना है। तो इसको सब्ज़ी में ये पालक डालकर और इसको क्या करिएगा, चलाकर इसको ढक लीजिएगा। और ढकने के बाद हम दो दो मिनट, तीन तीन मिनट पर इसको हम खोल खोल कर चेक करते रहेंगे। तो देखिए एक बार हम इस तरह से खोल कर और निकाले हैं तो यहाँ पर देखिए पालक गल गया है और इसको फिर से हम ढक लेंगे और दो दो मिनट के अंतराल पर हम इसको चलाते रहेंगे। तो इस तरह से सब्ज़ी भी पक जाएगा और यहाँ पर पालक भी गल जाएगा और इसका स्वाद इतना अच्छा आएगा कि क्या बताए। तो ऐसे पालक बच्चे नहीं खाते हैं तो इस तरह से बैंगन में, आलू में डालकर बच्चे को खिलाइए तो बच्चे मांग मांग कर खाएँगे। ऐसे बच्चे साग पात पसंद नहीं करते हैं तो साग भी खाना ज़रूरी है। तो इसमें बहुत सारा आयरन होता है और बहुत सारी विटामिन होती है। तो बच्चे को हरा साग सब्ज़ी ज़रूर खिलाना चाहिए, क्योंकि आजकल बच्चे फास्ट फ़ूड ज़्यादा खा रहे हैं। तो देखिए इस तरह से हम धीरे धीरे आँच पर पका लिए हैं सब्ज़ी और देखिए कितना इसका अच्छा टेक्सचर आया है। तो इसको आप लंच में दीजिए, रोटी में खाइए और चावल में भी खाइए, जिस तरह से आप इसको खाना पसंद करते हैं। तो इस तरह से आप बच्चे के टिफ़िन में भी इसे दे सकते हैं। बच्चे को समझ में नहीं आएगा कि यह पालक है और सब्ज़ी बहुत अच्छा इसका बनता है दोस्तों। इस तरह से आप भी खाइए, देखिए कितना अच्छा कलर आया है। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें दोस्तों।